सब्सक्राइब करें महिंद्रा गुरु यूट्यूब चैनल को। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें ताकि आपको सारे वीडियोस का अलर्ट मिलता रहे। Thank you.
हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज के english फाउंडेशन जो हम लोग सोच रहे थे कि एक बार ग्रामर आपका भी कंप्लीट करना है और दूसरा लैंग्वेज ग्रुप भी कंप्लीट करना है, तो english फाउंडेशन के Word Bank सीरीज में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग अलग अलग, अब से हम लोग अलग अलग न्यूज़पेपर जो द हिंदू हम लोग तो कवर करते ही हैं सुबह एडिटोरियल में मैं कवर करता ही हूँ। आज से अलग अलग न्यूज़पेपर जैसे कि द इंडियन एक्सप्रेस हो गया, द इकोनॉमिक टाइम्स हो गया, ठीक है, इन सब इन सारे न्यूज़पेपर के एडिटोरियल कॉलम से हम लोग अलग अलग वर्ड्स हम लोग यहाँ पे आज देखेंगे, जो कि आपके सारे एग्जामिनेशंस, बैंकिंग, ssc, हर एग्जामिनेशंस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए सबसे पहला वर्ड अगर हम देखें तो लिखा हुआ है इनोकुअस। ठीक है, इनोकुअस, इनोकुअस का मतलब होता है एक ऐसा इंसान, एक ऐसा पशु या एक ऐसी ऑब्जेक्ट, ठीक है, कोई भी चीज, कोई भी इंसान, अगर उससे किसी भी टाइप का कोई हार्म ना हो, ठीक है, कभी भी कोई लॉस ना पहुंचा सके वो किसी भी इंसान को या किसी भी दूसरे ऑब्जेक्ट को, तो उसे हम इनोकुअस बोलेंगे। ठीक है, जैसे कि अगर हम english लिटरेचर में अगर हम बात करें तो जो मेमना होता है, लैम्ब होता है, उसको एक इनोकुअस एनिमल बोला जाता है। मतलब वो एक ऐसा इंसान, एक ऐसा जानवर है जो किसी भी दूसरे जानवर को क्षति नहीं पहुंचा सकता। ठीक है, जैसे कि अगर हम बोलें कि आ, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने एक अभी कैंपेन शुरू किया, ठीक है, उन्होंने एक नई योजना शुरू की और उस योजना जो है उससे किसी को भी किसी के टाइप में कभी भी कोई क्षति नहीं पहुंच सकती। तो हम बोल सकते हैं कि it is a kind of an innocuous programme या इनोकुअस अग्रीमेंट आप बोल सकते हैं। कहीं भी कोई अग्रीमेंट हो रहा है, कहीं भी कोई संधि साइन की जा रही है और उससे अगर बिल्कुल कहीं भी किसी भी टाइप में किसी को कोई क्षति नहीं पहुंच रही है, कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा है, तो उसे हम लोग इनोकुअस नाम दे सकते हैं। ये एक एडजेक्टिव याद रखिएगा और पॉजिटिव एडजेक्टिव है, क्योंकि कहीं किसी को लॉस नहीं हो रहा है तो उसे आप बोल सकते हैं हार्मलेस। ठीक है, प्रॉफिटेबल भी आप बोल सकते हैं, प्रॉफिटेबल, ठीक है, प्रॉफिटेबल। इसका अगर आप अगर आप एंटोनिम पूछेंगे तो एंटोनिम इसका क्या हो जाएगा, जो काफी ज्यादा क्या हो, जिससे काफी ज्यादा हानि पहुंचे। ठीक है, प्रीकेरियस आप बोल सकते हैं, प्रीकेरियस, इसका उल्टा एंटोनिम हो सकता है प्रीकेरियस। प्रीकेरियस का मतलब होता है एक ऐसी चीज जो कि बिल्कुल अभी आपको उससे चोट पहुंच ही सकती है, क्योंकि कभी भी टूट सकता है, कभी भी नीचे गिर सकता है। तो इनोकुअस मतलब होता है समथिंग जिसमें किसी भी टाइप का कोई लॉस ना हो, जो सबके लिए हानिकर ना हो, अहानिकर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है आपका कॉन्स्टर्नेशन। नेक्स्ट वर्ड क्या है आपका, कॉन्स्टर्नेशन। कॉन्स्टर्नेशन का मतलब होता है आतंक, भय। देखिए इसका शाब्दिक अर्थ तो होता है आतंक, लेकिन इसकी मीनिंग बहुत अलग अलग में जा सकती है। जैसे कॉन्स्टर्नेशन हम बोले कि बच्चों में SBI पीओ को लेकर के, बच्चों में SBI पीओ को english को लेकर के एक अजीब टाइप का आतंक फैला हुआ है, तो हम बोल सकते हैं कि there has been a constant consternation, there has been a constant consternation related to the English of SBI PO English among the students. तो आप समझ में आ गए कि अगर हम टेररिज्म के आतंक की बात करें तो भी कॉन्स्टर्नेशन आप बोल सकते हैं। बहुत ज्यादा दिमाग खराब है, भय है, ठीक है, डिसमे है, डिस्टर्बेंस है, कहीं पे मैं बहुत ज्यादा पजल्ड हूं, ठीक है, एनॉयड हूं, इरिटेशन है, डिस्टर्बेंस है, मेंटल परटर्बेंस है, है ना, मेंटल जो है वो परटर्बेशन है, बहुत ज्यादा एंजाइटी है, डिस्ट्रेस है, सॉरोज है, वहां पर इस्तेमाल भी हो सकता है कॉन्स्टर्नेशन। जैसे कि हम बोल सकते हैं कि, uh, after the Pulwama and Balakot attack, after the Pulwama and Balakot attack there has been a constant consternation among the, uh, general public. मतलब जनरल पब्लिक में अगर हम आम इंसान की बात करें तो पूरा का पूरा जबरदस्त भय एक छाया हुआ था, तो वहां पे आप कॉन्स्टर्नेशन वर्ड जो है आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। वेल, वैसे ये सिर्फ उसी, uh, सेंस में इस्तेमाल नहीं होता, कहीं भी अगर आप परेशान हैं तो भी आप कॉन्स्टर्नेशन वर्ड इस्तेमाल करें। आधी रात में आप अकेले सड़क पे जा रहे हैं तो एक अजीब सा डर आपको लग रहा है, तो वहां पे आप ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं कॉन्स्टर्नेशन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट डे से जो है, नेक्स्ट डे से मैं इसके साथ सेंटेंस भी अटैच करने वाला हूं और सिनोनिम और एंटोनिम्स भी अटैच करने वाला हूं। तो नेक्स्ट डे से मैं ये सारी चीजें अटैच कर दूंगा। ये वीडियोस आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी, आपके वोकैब को बहुत ज्यादा मजबूत करेगा और स्पेसिफिकली एग्जाम ओरिएंटेड जितने भी आपके वोकैब्स, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की अगर हम बात करें तो लिखा हुआ है बिसीचिंग। देखिए ये वर्ड जो है वो मिला आपका बिसीच से। किससे मिला? बिसीच से। बिसीच का मतलब होता है किसी को भी विनती करना, प्रार्थना करना, प्लीड करना, एंट्रीट करना। ये दो वर्ड्स बहुत ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, एंट्रीट और बीसीच। देखिए english की खूबसूरती यही है, ट्रीट का मतलब होता है किसी को भी, आ, ट्रीट देना, पार्टी वगैरह देना, लेकिन जैसे आप उसने एंट्रीट आपने लगाते तो उसका मतलब होगा रिक्वेस्ट करना। तो याद रखिएगा बीसीच का मतलब होता है जब भी आप किसी चीज के लिए किसी को, आ, प्रार्थना कर रहे हैं, जैसे कि, आ, I was beseeching yesterday, I was beseeching yesterday, I beseeched yesterday, ठीक है, to go to movie, I beseeched yesterday to go to movie in front of my father. मैंने अपने, अ, जो पापा से मूवी जाने के लिए रिक्वेस्ट किया। तो याद रखिएगा बिसीच एक ऐसा रिक्वेस्ट है जो कि थोड़ा फॉर्मल होता है, जो थोड़ा ऑफिशियल होता है। जैसे कि कोई ऑर्गेनाइजेशन, उस पर अगर, अ, कोई सरकार जो है या सुप्रीम कोर्ट जो है पुलिस को, सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस को कहा है कि दो दिन के अंदर जो है इसका पर्टिकुलर केस के हमें पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट चाहिए, पुलिस ने दिया नहीं। अब जो है, अ, सुप्रीम कोर्ट बोल रही है काफी ज्यादा जो है उसे स्कोल्ड कर रही है, उसके ऊपर कुछ ना कुछ, अ, धारा लगाने के लिए आ गई है सुप्रीम कोर्ट, तो फिर पुलिस जो है वो रिक्वेस्ट करें, तो वहां पे हम इस्तेमाल कर सकते हैं बिसीचिंग। जब भी फॉर्मल रिक्वेस्ट होता है ना तो हम थोड़ा सा वहां पे बिसीच इस्तेमाल कर सकते हैं, पेपर पे रिक्वेस्ट होता है तो हम बिसीचिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे अगर मैं आपको, जैसे मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं उनको याद रखिएगा, जैसे ही इसका वीडियो, ये पर्टिकुलर वीडियो जब खत्म हो तो इन सारे वर्ड से रिलेटेड एक एक सेंटेंस लिखिएगा। तो यहां पर हम बिसीच नहीं बोलेंगे, यहां पर हम रिक्वेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर होगी बात? चलिए नेक्स्ट वर्ड की अगर हम बात करें तो लिखा हुआ है अनब्रिडल्ड। क्या लिखा हुआ है? अनब्रिडल्ड। जैसे कि, अ, बहुत बार आपने देखा होगा कि कभी-कभी कमेंट्री में इस्तेमाल किया जाता है, कमेंटेटर्स बताते हैं कि लास्ट के फाइनल ओवर्स में अगर बैट्समैन को छूट दे दी जाए तो वो अनब्रिडल्ड हो जाता है, है ना। बैट्समैन को मतलब कि कोई विकेट, अ, डाउन नहीं हुई है और लास्ट में बिल्कुल खुली आपको छूट है कि आप जाकर के हर, हर बॉल जो है आप वहां पे स्ट्राइक कर सकते हैं, हर बॉल पर बल्ला जो है वो घुमा सकते हैं। तो वहां पे क्या बोल सकते हैं, the batsman has got unbridled permission, मतलब कि बिल्कुल छूट है उसे, अनकंट्रोल्ड। आप कुछ भी किसी भी टाइप के शॉट खेलिए। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो जंगली कुत्ते होते हैं उन पे पट्टे लगे हुए रहते हैं, जैसे उनको अनलीश कर दिया था, खोल दिया जाता है तो वो अनकंट्रोल्ड है, अब उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे चीजों को जिन्हें कंट्रोल करना मुश्किल हो, ठीक है, जो निरंकुश हो, जिन पे किसी भी टाइप का कोई अंकुश नहीं लगाया जा सके, जो अनरेस्ट्रेंड हो, उसे हम लोग बोल सकते हैं अनब्रिडल्ड। क्या बोल सकते हैं? अनरेस्ट्रेंड, अनरेस्ट्रेंड, उन्हें हम बोल सकते हैं अनब्रिडल्ड। ठीक है, जैसे कि एक छोटा सा बच्चा, उसे वो बार बार गोद से नीचे उतरने की कोशिश कर रहा है और उसके सामने पूरा खिलौनों का एक कमरा, पूरे खिलौने रखे हुए हैं। अब उसे बोला जाए कि भाई आप, आप, आप नीचे उतारिए, उसे नीचे उतार दिया जाए, पांच मिनट के लिए उसे छोड़ दिया जाए, तो पांच मिनट में ही क्या हो जाता है, अनकंट्रोलेबल हो जाता है, अनब्रिडल्ड हो जाता है, अनरेस्ट्रेंड हो जाता है। ठीक है, तो आप समझ में आ गया। जैसे कि बहुत सारे किंग जो है, सद्दाम हुसैन, उनको भी बोल सकते हैं वाज एन अनब्रिडल्ड रूलर। ठीक है, कहीं भी निरंकुश शासक, कहीं भी अगर ये आया ऑटोनोमस बॉडी, तो वहां भी आप बोल सकते हैं अनब्रिडल्ड। आरबीआई, उनको भी हम मानते हैं कि अनब्रिडल्ड जो है फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, तो इस टाइप के सेंस में हम इस्तेमाल कर सकते हैं अनब्रिडल्ड। ठीक, नेक्स्ट लिंगरिंग, ये वर्ड बहुत ज्यादा आपके क्लोज टेस्ट में इस्तेमाल होता है। लिंगरिंग, लिंगरिंग का मतलब देखिए दो अलग अलग सेंस में इस्तेमाल होता है। लिंगरिंग का मतलब इस्तेमाल होता है सुस्त, आलसी, लेकिन ये फिजिकल प्रॉपर्टी नहीं है। कोई हमेशा सोया हुआ रहता है, बहुत ज्यादा आलसी है, ठीक है, तो उस सेंस में हम नहीं बोल सकते कि you are lingering, you are lazy. तो याद रखिएगा लेजी के सेंस में हम हिंदी तो मैंने बता दिया आपको सुस्त, लेकिन english में उस सुस्त को हम लिंगरिंग नहीं बोलेंगे जो आप लेजी समझते हैं। मतलब क्या हो गया, आज मैं आपको एक काम बोल रहा हूं, ठीक है, आप वो काम जो है पिछले दो महीने से मुझे बोल रहे हैं कि हाँ ठीक है अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, वो नहीं हो पा रहा पिछले दो महीने से। हर दिन आप मुझे बोले हाँ आप कल आइए, कल आइए, कल आइए, इसका मतलब you are lingering that particular work, that particular work has been lingered. क्या हो रहा है, लिंगरिंग वर्क हो गया है आपका, आपका एटीट्यूड, आपका कैरेक्टर ही हो गया कि आप काम को लिंगर करते रहते हैं, तो उस सेंस में इस्तेमाल होगा सुस्त। या फिर इसीलिए मैंने यहां पे एक और चीज लिख दी, दीर्घ काल तक रहने वाला, कोई भी एक ऐसा इशू, कोई भी एक ऐसा काम, कोई भी एक ऐसी चीज जो बहुत दिनों तक चले, काफी दिनों तक। Kashmir issue, Kashmir issue has been a kind of a lingering problem for India and Pakistan both, है ना। तो हम क्या बोल सकते हैं, कश्मीर इशू जो है वो एक बहुत दीर्घ काल तक चलने वाला एक इशू हो गया। तो लिंगरिंग का मतलब सुस्त तो है, ठीक है, लेकिन याद रखिएगा जो बहुत टाइम तक चले उस वाले सुस्ती की मैं बात कर रहा हूं, उस वाले आलसपन की मैं बात कर रहा हूं, या मैं फिजिकल प्रॉपर्टी, थकान हो गई, मैं बहुत चुपचाप बैठा हूं, मैं उठ नहीं पा रहा हूं, मैं सुस्त हूं, सो I am lingering, हम वहां नहीं बोल सकते। काम के सेंस में जब भी कोई बार बार आजकल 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 प्रोक्रेस्टिनेशन अगर हो रहा है, एक अच्छा वर्ड याद रखिएगा प्रोक्रेस्टिनेशन, अगर ये वर्ड हो रहा है तो आप याद रखिएगा उसको हम बोल सकते हैं लिंगरिंग एटीट्यूड। ठीक है, जैसे कि ऑफिस में मैनेजर हमेशा अपने एम्प्लॉय को कहते हैं कि लिंगरिंग एटीट्यूड मत डेवलप करिए कि आज का काम कल, कल का काम परसों। ठीक है, तो ये वाला इसका पर्टिकुलर मीनिंग हो गया, आप इस सेंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, सेंटेंस जरूर बनाइएगा तभी याद रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ है एब्रोगेशन। ये बहुत ही बहुत अच्छा वर्ड है भाई, ssc में बहुत बार इस्तेमाल होता है ये। एब्रोगेट से निकला ही है एब्रोगेट। एब्रोगेट का मतलब होता है किसी भी चीज उसको रेपुडिएट कर देना, ठीक है, नेग्लेक्ट कर देना, उसको खत्म कर देना, एबॉलिश कर देना, रिवोक कर देना। ठीक है, revoke, R E V O K E है, जब उसका नाउन बना तो ये हो गया R E V O C A T I O N, revocation. ठीक है, तो याद रखिएगा कोई भी, जैसे सती प्रथा, सती प्रथा, विधवा विवाह, बाल विवाह, इन सबको मतलब बाल विवाह जो इनको खत्म कर दिया गया, ठीक है, सती प्रथा इनको खत्म कर दिया गया। तो हम बोल सकते हैं कि these two malpractices well completely abrogated from the societies. क्या बोले? These two malpractices मतलब खराब जो कुरीतियां जो है, ठीक है, these two abuses were completely abrogated from the society, completely उसको विनाश कर दिया गया, निराकरण कर दिया गया। तो उस सेंस में आप इस्तेमाल कर सकते हैं एब्रोगेट, ठीक है। जैसे concrete steps must be taken for the abrogation of terrorism, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने आ गया, वो आ गया आपका रैंकर। देखिए रैंकर का मतलब होता है बिटरनेस। जब भी होता है ना हमें द्वेष वगैरह, ईर्ष्या भावना, क्रोध भावना एक दूसरे के लिए जलन जो हमेशा रहती है, जलन मतलब वो फिजिकल जलन नहीं, मैं एब्स्ट्रैक्ट जलन की बात कर रहा हूं, जेलेसी की मैं बात कर रहा हूं। तो जब भी एक दूसरे के प्रति जलन होती रहती है, जेलेसी होती रहती है, बिटरनेस, कड़वा, कड़वा, कड़वापन रहता है, एक दूसरे के लिए मैल रहता है, उसे हम हमेशा बोलते हैं रैंकर। जैसे कि we should not produce rancour for each other, हम एक दूसरे के लिए कभी भी अपने मन में ईर्ष्या, द्वेष भावना ये कभी भी जनरेट नहीं करना चाहिए। तो उसका हो गया बिटरनेस और एनिमोसिटी, ये काफी अच्छा वर्ड है, इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सो बिटरनेस, एनिमोसिटी, इसका उल्टा क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा फ्रेंडलीनेस, ठीक है, इसका हो जाएगा फ्रेंडली, इसका कंड्यूसिव, कंड्यूसिव भी हो जाएगा, ठीक है, कंड्यूसिव। तो ये सारे के सारे वर्ड्स हैं कंड्यूसिव, ठीक है, तो ये सारे वर्ड्स हैं, आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छे, आप इनको सेंटेंस में इस्तेमाल करके एक बार जरूर लिखिएगा, ठीक है। तो आज के ये सेवन शायद ये फिर आठ वर्ड्स रहे, इनको अच्छे से आप सेंटेंस में लिखिएगा तभी ये याद रह पाएगा। नेक्स्ट डे आपसे फिर से मुलाकात होगी दो अलग अलग न्यूज़पेपर के और भी इसी टाइप के टेन वर्ड्स के साथ, जिसमें मैं सिनोनिम और एंटोनिम भी आपको ऐड कर दूंगा और कोशिश करूंगा कि एक एक सेंटेंस भी उसमें ऐड करूं, ठीक है। और उसके साथ sbi की कल शायद क्लोज टेस्ट हम लोग करेंगे या फिर हम लोग एरर करेक्शन सीरीज भी कंटिन्यू कर सकते हैं, तो कल वो क्लास एक अलग है और ये हम लोग अलग से वोकैबुलरी हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो चलिए कमेंट में एक एक सेंटेंस लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। कल फिर आपसे मिलते हैं, सुबह एडिटोरियल, फिर उसके बाद sbi CLASS में। Thank you very much.
Subscribe करें Mahendra Guru यूट्यूब चैनल को। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें ताकि आपको सारे वीडियोस का अलर्ट मिलता रहे। Thank you.